सब्सक्राइब कीजिए passichamp चैनल को, साथ ही प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए।
Welcome back guys, आज डिस्कस करेंगे बेड सोर के बारे में, जिसे कई लोग pressure ulcer, pressure sore या decubitis के नाम से जानते हैं। तो ये क्यों होते हैं, क्या कारण होता है इनके होने का, इनकी स्टेज के बारे में डिस्कस करेंगे, ये क्यों बनते हैं, किस वजह से किन लोगों को ज़्यादा होते हैं। और गाइस जो बेड सोर है ना, ये क्विकली बनते हैं, इनके जो होने की प्रोसेस है ना वो बहुत ही जल्दी होती है, बहुत ही तेज़ी से ये बनते हैं, लेकिन जो इनकी हीलिंग प्रोसेस है ना ये बहुत ही स्लो होती है, बहुत ही धीरे धीरे हील होते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा one of the best ointment या क्रीम और one of the best tablet जो कि आपको बेड सोर से बहुत ही जल्दी आराम देंगी, बहुत ही जल्दी बेड सोर ठीक होगा। तो ये सब चीज़ आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो welcome back guys, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट सनी कुमार और आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज़ आज की जो वीडियो है ना ये पूरी तरह से डेडिकेटेड वीडियो है बेड सोर के ऊपर, और इस वीडियो में हर चीज़ मैंने डिस्कस करी है ताकि आपको अलग-अलग वीडियो को देखने की ज़रूरत ना पड़े। इस वीडियो में मैंने बेड सोर क्या होता है, उसकी स्टेज के बारे में, उसके कारण के बारे में, और जो सबसे बड़ी चीज़ होती है prevention, bachao, इनसे कैसे बचा जा सकता है, तो इसके बारे में बताया है, इसकी रोकथाम के बारे में बताया है। साथ ही इसका one of the best treatment मैंने आपको बताया है जो कि hospital में यूज़ किया जाता है। एक्चुअली गाइस क्या है कि कई लोग फाइनेंशियल प्रॉब्लम से भी जूझ रहे होते हैं और हॉस्पिटलाइज नहीं करा सकते पेशेंट को। हॉस्पिटल के वैसे भी जो फीस होती है बहुत ही एक्सपेंसिव होती है, तो ऐसे लोग हैं जो घर में ही पेशेंट को ट्रीट कर रहे हैं ना मजबूरी के कारण, ये वीडियो उनके लिए भी काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। इसीलिए वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक ज़रूर देखना, आपकी नॉलेज ज़रूर बढ़ जाएगी, काफ़ी कुछ नई चीज़ जानने को मिलेगी। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं और ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, let's dive into it. तो गाइस सबसे पहले तो हम जानते हैं कि बेड सोर होता क्या है और क्यों बनता है। तो गाइस सबसे आसान शब्द में अगर मैं आपको समझाऊं, बहुत ही आसान लैंग्वेज में मैं आपको समझाऊं ना, तो बेड सोर उन लोगों को होता है जो काफ़ी लंबे समय तक या तो बैठे होते हैं या फिर लेटे होते हैं और उनका जो शरीर का कोई भी स्पेसिफिक पार्ट है ना उस पर ज़्यादा वज़न पड़ता है और वहाँ पर ब्लड सप्लाई नहीं होती। मान लीजिए अगर कोई भी पर्सन लेटा हुआ है ना, तो उसके, उसका जो बॉडी वेट है, जिस स्पेसिफिक पार्ट पर उसका बॉडी वेट ज़्यादा होता है वहाँ पर ब्लड सप्लाई नहीं होती और वहाँ पर बेड सोर डेवलप हो जाता है, मतलब कि बन जाता है।
सपोज़ करें कि अगर मैं लेटा हुआ हूँ और अगर मेरी बॉडी का वज़न सबसे ज़्यादा कहाँ पड़ेगा, बटक्स पर, जो कि बोनी एरिया है, सैक्रम और कोकिक्स वहाँ का बोनी एरिया है, ठीक है, वहाँ पर हड्डी होती है, ऊपर हड्डी और नीचे मांस होता है, तो वहाँ पर ब्लड सप्लाई नहीं होती और ये सबसे ज़्यादा यहीं पर बेड सोर डेवलप होता है, ठीक है। सैक्रम और कोकिक्स जो बोनी एरिया है वहाँ पर बहुत ज़्यादा बेड सोर देखे जाते हैं। और जो दूसरी जगह है सिर के पीछे, जो वज़न है ना सिर का, लेटे रहने पर सिर का वज़न पीछे पड़ता है और वहाँ पर भी ब्लड सप्लाई नहीं होती, रुक जाती है और वहाँ पर बेड सोर डेवलप होता है। और जो गाइस जो तीसरा एरिया है वो है नी और हील, वहाँ पर भी जो पंजे हैं और पैर का वज़न पड़ता है और वहाँ पर भी बेड सोर डेवलप हो जाता है। कई बारी लोगों को एल्बो पर भी होता है या शोल्डर पर भी होता है, लेकिन बहुत ही कम। पहला सैक्रम और कोकिक्स पर, हेड पर और हील या फिर नी पर सबसे ज़्यादा बेड सोर देखे जाते हैं। ओके, तो I hope कि आपने बेड सोर को समझ लिया होगा कि बेड सोर होता क्या है और क्यों बनता है। अब बात करते हैं गाइज इसकी स्टेजेस की। तो गाइस स्टेज के हिसाब से ही ट्रीटमेंट किया जाता है। तो जो बेड सोर है ना उसकी चार स्टेज होती हैं। फर्स्ट स्टेज में क्या होता है कि फर्स्ट स्टेज में जब बेड सोर डेवलप होगा तो वहाँ पर जहाँ पर भी बेड सोर डेवलप होना होगा ना, वहाँ पर रेडनेस और सूजन होगी, मतलब कि लाल वो पड़ जाएगा और सूज जाएगा। ये हर कोई व्यक्ति देख सकता है, आपने भी कभी नोटिस किया होगा जब भी आप सोते हैं, मान लीजिए मैं सो रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मेरा प्रेशर पड़ रहा है, जो सिर है यहाँ पर और जो बॉडी का सबसे ज़्यादा वेट है वो पड़ रहा है, तो जब मैं सो के उठूँगा तो यहाँ पर जो रेडनेस होगी, यहाँ पर ब्लड सप्लाई एक बार रुक जाएगी, ठीक है, यहाँ पर लाल लाल रहेगा, रेडनेस रहेगी, लेकिन पोजीशनिंग को चेंज करने के कारण ये अपने आप नॉर्मल हो जाता है, जो भी मेरी स्किन का कलर है वो नॉर्मल हो जाता है। लेकिन जो लोग ज़्यादा समय तक एक ही पोजीशन पर रहते हैं या बैठे रहते हैं ना, तो उनको ये वापस से रिकवर नहीं होता और जो फर्स्ट स्टेज है वो डेवलप हो जाती है बेड सोर की। और अगर इस पर ध्यान ना दिया जाए ना गाइस, तो ये दूसरी स्टेज में बदल जाती है। और दूसरी स्टेज में क्या होता है कि हमारी स्किन की जो पहली और दूसरी लेयर है, मतलब कि एपिडर्मिस फर्स्ट लेयर और सेकंड लेयर डर्मिस, वो फट जाती है, रैप्चर हो जाती है, ठीक है। जो ये स्किन है, ठीक है, इसकी पहली और दूसरी जो लेयर है ना वो फट जाएगी, रैप्चर हो जाएगी और उसके अंदर से वाटरी टाइप फ्लूइड डिस्चार्ज होगा, बस रेडनेस होगी, थोड़ी थोड़ी खारिश होगी, जलन महसूस होगी, ठीक है।
तो ये सेकंड स्टेज में होता है। अगर इस स्टेज पर भी ध्यान नहीं दिया जाता और पेशेंट ऐसी ही पोजीशन पर रहता है तो ये थर्ड स्टेज में बदल जाता है और फिर क्या होएगा कि ये जो अल्सर है ये काफ़ी बड़ा होगा, इसमें रेडनेस होगी, ईचिंग होगी, साथ ही जलन होती है और थोड़ा सा फीवर भी आने लगता है पेशेंट को। वाइट ब्लड सेल हैं, अगर सीबीसी कराते हैं, टीएलसी कराते हैं ना, तो टीएलसी भी रेज होती है और फीवर इंडिकेशन होता है कि हाँ अब इन्फेक्शन हो चुका है। और गाइस जो सेकंड स्टेज है ना, सेकंड स्टेज में जो फ्लूइड निकलता है वहाँ पर ये जो भी बैक्टीरिया हैं उनको एक सोर्स मिलता है शरीर में एंटर करने का, ठीक है। अगर सेकंड स्टेज में ही आप संभाल लेते हैं पेशेंट को या खुद का बेड सोर संभाल लेते हैं तो अच्छा है, वरना थर्ड स्टेज में बैक्टीरिया काफ़ी अंदर तक पहुंचते हैं। तो सेकंड स्टेज में क्या था कि एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर इफेक्ट हुई थी हमारी पहली और दूसरी। तो जो थर्ड स्टेज है ये सबकुटेनियस तक भी पहुंच जाता है और जो अल्सर है ना, जो जख्म है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है और पस पड़ती है, पस फॉर्मेशन होती है, मवाद पड़ता है, ठीक है। और अगर इस पर भी ध्यान नहीं दिया जाता और साथ ही अगर अच्छा ट्रीटमेंट नहीं लिया जाता तो ये फोर्थ स्टेज में बदल जाता है, जहाँ पर पेशेंट को हाई ग्रेड फीवर होता है और जो पस पड़ती है ना वहाँ से बदबू आती है और साथ ही जो टीएलसी है वो भी बढ़ती है और जो पेशेंट है उसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर इफ़ेक्ट पड़ता है बेड सोर का और पेशेंट को काफ़ी तरह की प्रॉब्लम होती है। और ये उन्हीं लोगों को होता है जो ख़ास तौर पर घर पर होते हैं, क्योंकि हॉस्पिटल में भी देखिए बेड सोर होता है लेकिन हॉस्पिटल में पेशेंट को संभाल लेते हैं और वहाँ पर वो ठीक भी हो जाते हैं। लेकिन जो थर्ड और फोर्थ स्टेज का बेड सोर होता है ना, ये ख़ास तौर पर उन पेशेंट्स के साथ होता है जिन्हें अच्छे से केयर नहीं दी जाती। तो अगर आप अच्छे से प्रॉपरली केयर देंगे तो थर्ड और फोर्थ स्टेज का जो बेड सोर है वो भी केयर हो जाएगा। अब बात करते हैं रीज़न की कि क्यों बनता है बेड सोर। तो गाइस देखिए, जो सबसे पहला और बड़ा कारण मैंने देखा है मेरे खुद के एक्सपीरियंस से, वो है पेशेंट का एक ही पोजीशन पर रहना। देखिए क्या होता है कि जो पेशेंट है ना, वेंटिलेटर पर जो पेशेंट होते हैं उनको ख़ास तौर पर बेड सोर होता है। इसलिए हर हॉस्पिटल का प्रोटोकॉल होता है कि दो घंटे में वेंटिलेटर वाले पेशेंट है उनकी पोजीशनिंग चेंज कराई जाती है, साथ ही फिजियोथेरेपी होती है, ठीक है। तो बहुत सारे प्रोसीजर होते हैं। और बेड जो एयर बेड है ना वो भी गाइज हर पेशेंट को लगता है, ख़ास तौर पर जो वेंटिलेटर पर भी नहीं होते ना पेशेंट, जो ओबेसिटी के पेशेंट होते हैं जिनका वज़न बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, उनको एयर बेड दिया जाता है ताकि उनको बेड सोर ना हो, ठीक है। तो सबसे पहला कारण तो यही है कि अगर पेशेंट ज़्यादा लंबे समय तक रहता है एक ही पोजीशन पर, चाहे वो बैठा हुआ हो चाहे वो लेटा हुआ हो, तो उसको बेड सोर होता ही होता है, ठीक है।
दूसरा है फ्रिक्शन। अब वो फ्रिक्शन किसी से भी हो सकती है, या तो वो कपड़ों के साथ हो सकती है। फ्रिक्शन का मतलब है रगड़ लगना, मतलब कि स्किन की या तो कपड़े के साथ या फिर मैट्रेस के साथ रगड़ होना, और वहाँ से जो टिश्यूज़ हैं वो डैमेज हो जाते हैं और वो बेड सोर में डेवलप हो जाते हैं। और जो गाइस तीसरा कारण है वो है लेक ऑफ सेंसेशन, मतलब कि कई लोग ऐसे होते हैं जो कि पार्किंसन डिजीज़ के होते हैं या फिर जिन्हें पैरालिसिस होता है या वेंटिलेटर पर जो पेशेंट होते हैं ना, उनको सेंसेशन ही नहीं होती। और क्या होता है कि एक ही पोजीशन पर वो रहते हैं। अब क्या होता है, नॉर्मल पर्सन तो एक ही पोजीशन पर रहता है तो उसे दर्द भी होने लग जाता है या फिर जो बोनी एरिया है वो चुभने लग जाता है, इसलिए वो पोजीशन को चेंज कर लेता है। आपने भी देखा होगा, या फिर आदत ही बन जाती है कि एक बंदा जो है वो एक पोजीशन पर नहीं रहता, करवटें बदलता रहता है सोते टाइम, ये नॉर्मली होता ही है। लेकिन ऐसे पर्सन जो पार्किंसन डिजीज़ के होते हैं या फिर अल्जाइमर डिजीज़ के या वेंटिलेटर पर या फिर पैरालिसिस के होते हैं ना, एक ही पोजीशन पर जो रहते हैं, उनको ये डेवलप हो जाता है, जिनकी जो सेंसेशन होती है वो बहुत ही कम होती है। ओके, और गाइस जो अगला कारण है वो है स्टूल का बीच में पास करना या फिर यूरिन का पास करना। अब क्या होता है कि जो स्टूल है या फिर यूरिन है वो ज़्यादा टाइम तक अगर स्किन के कांटेक्ट में रहता है तो वहाँ पर मॉइस्चर एक तो ज़्यादा होएगा, साथ ही जो स्टूल है और यूरिन है उसके अंदर हमारे बॉडी के वेस्ट मटेरियल होते हैं, वायरस, बैक्टीरिया, फंगल, हर चीज़ की गंदगी होती है। तो अगर वो सेकंड स्टेज का बेड सोर है या फर्स्ट स्टेज का भी है ना, तो वहाँ पर बैक्टीरिया तो अंदर घुसने के लिए वैसे ही बहुत सारे हैं, लेकिन जो स्टूल और यूरिन के अंदर हैं गंदगी वो भी शरीर में जाती है और वहाँ पर काफ़ी अच्छा एटमॉस्फेयर बनता है बेड सोर को डेवलप होने का। तो गाइज़ ये कुछ तरह के कारण थे। आगे बात करते हैं कि, कि किन लोगों को ज़्यादा होता है बेड सोर। तो गाइज़ देखिए, बेड सोर वैसे तो हर किसी उम्र में हो सकता है, लेकिन ये ओल्ड एज के पेशेंट्स को ज़्यादा होता है। मतलब कि जो ओल्ड एज के लोग होते हैं ना, एक तो उनका ब्लड जो सर्कुलेशन है वो काफ़ी स्लो होता है, साथ ही जो उनकी स्किन का लचीलापन होता है ना, इलास्टिसिटी होती है, वो भी कम होती है, जिसके कारण बेड सोर होने का उनको काफ़ी रिस्क रहता है। तो गाइज़ ये तो इसके रीज़न थे। अब बात करते हैं इनसे कैसे बचा जा सके। तो गाइज़ देखिए, सबसे पहला तो यही है, अगर आपको लग रहा है कि पेशेंट को बिल्कुल भी सेंसेशन नहीं है तो कम से कम आप उसकी हर दो घंटे में पोजीशनिंग चेंज कराएं। साथ ही एयर बेड पेशेंट को देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हॉस्पिटल में हर पेशेंट को एयर बेड दिया जाता है। इससे ना तो पेशेंट कंफर्टेबल रहता है, बल्कि जो बेड सोर हैं उसके होने के भी चांसेस बहुत ही कम होते हैं। और अगर पेशेंट को अगर पोजीशनिंग चेंज भी नहीं कराते ना, एक दो घंटे नहीं कराते, तो भी काफ़ी कम रिस्क रहता है और एयर पास होती रहती है।
ठीक है, गर्मी नहीं होती और गर्मी नहीं होगी तो पसीना भी नहीं होगा, ठीक है, और जिसके कारण बेड सोर डेवलप नहीं होता। इसीलिए पेशेंट को, हर पेशेंट को जो लंबे समय तक रहते हैं ना बेड पर, बेड रिडन पेशेंट हैं, उनको एयर बेड देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर कोई पेशेंट ज़्यादा लंबे समय तक बैठता है तो जो पिलो आते हैं, एयर पिलो आते हैं, एयर मैट्रेस आती है बैठने के लिए, आप वो भी दे सकते हैं। और एयर बेड और एयर जो पिलोज़ हैं उनका जो लिंक है गाइज़ वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा या फिर कमेंट को मैं पिन कर दूंगा, तो आप वहां से भी चेकआउट कर सकते हैं। ओके, साथ ही गाइस जो दूसरा बचाव है ना वो है कि आप पहले ही पेशेंट को ध्यान देते रहें, जो उसके प्रेशर एरिया हैं उनको आप डेली रूटीन में चेक करें। आप पहली स्टेज को ही पहचान लें, वहाँ पर अगर आप पहली स्टेज को ही देख लेते हैं तो वहाँ पर अगर आप स्पेशल केयर करेंगे ना तो वो फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज में बदलेगा ही और आपको ट्रीटमेंट की नौबत ही नहीं आएगी। और गाइस जो तीसरा बचाव है ना, आप एक रूटीन बना ले कि पेशेंट की पूरी बॉडी की मसाज करने की। आप दिन में किसी भी टाइम पेशेंट की पूरी बॉडी की मसाज कर सकते हैं, ऑयल से करें या फिर अकेले हाथों से भी कर सकते हैं। हाथों से अगर आप पूरी बॉडी की मसाज करेंगे ना प्रेशर पॉइंट्स पे, जहाँ पर बेड सोर बने ही नहीं है, ठीक है, अगर आपका कोई चाहने वाला है उसको बेड सोर या फिर वो बेड रिटर्न है ना, तो अगर आप उसके हल्के हाथों से मसाज करेंगे, एक तो आप उनके साथ टाइम बिता पाएंगे, साथ ही वहाँ पर बेड सोर डेवलप होने के चांसेस भी बहुत कम रहेंगे। और देखिए कई बारी क्या होता है कि हमारे पास टाइम नहीं होता, ऐसे में आप बारी भी बांध सकते हैं, घर के जितने भी सदस्य हैं बारी बारी से मसाज करेंगे तो काफ़ी पेशेंट को तो आराम मिलेगा। देखिए मसाज से पेशेंट को आराम मिलेगा, लेकिन जो बेड सोर है उसका भी होने का चांस बहुत ही कम रहेगा। ठीक है गाइस, तो ये कुछ बचाव थे। अब बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट की। तो गाइस देखिए one of the best treatment मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो जो फर्स्ट स्टेज का बेड सोर है ना, उसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आपने सिर्फ वहाँ पर जहाँ पर फर्स्ट स्टेज का बेड सोर हुआ है वहाँ पर आप नारियल का तेल लें और वहाँ पर 10 से 15 मिनट आपने मसाज करनी है, सर्कुलेशन मोशन में आपने करनी है, ताकि वहाँ पर जो ब्लड का सर्कुलेशन है ना वो ज़्यादा हो जाए। ठीक है, आपने जैसे मान लीजिए यहाँ पर बेड सोर हुआ है तो यहाँ पर कोकोनट ऑयल लगाएं या फिर आप कोई भी ऑयल लगा सकते हैं। ठीक है, वहाँ पर लगा के आपने सर्कुलेशन मोशन में ऐसे वहाँ पर मसाज करनी है। ठीक है, आप मसाज करेंगे ना तो ब्लड का सर्कुलेशन होगा और जो फर्स्ट स्टेज का बेड सोर है वो हील हो जाएगा अपने आप। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन पेशेंट की हर दो घंटे में पोजीशनिंग ज़रूर चेंज कराते रहें। साथ ही एयर बेड को परचेज़ कर लें और एयर बेड को भी पेशेंट को लगा दें। ओके, जो सेकंड स्टेज का बेड सोर है गाइज, इसमें आपने क्या करना है, देखिए बहुत ही सिंपल मैं आपको ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूँ। आपको कोई भी ओरल मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है। अगर सेकंड स्टेज का बेड सोर हो चुका है और वो ओपन हो चुका है ना, तो वहाँ पर एफ हील नाम की क्रीम आती है और काफ़ी इफ़ेक्टिव ये क्रीम है गाइज़ सेकंड स्टेज और थर्ड स्टेज के बेड सोर को कवर करने के लिए। तो गाइज़ जो एफ हील क्रीम को आपने लगाना है, साथ ही Neosporin नाम का पाउडर आता है उसको भी आपने छिड़कना है, ठीक है। और लगाने का प्रोसीजर क्या है कि देखिए सबसे पहले तो आपने जो बेड सोर खुला है ना उसको आपने हल्का सा वॉश करना है। किससे करेंगे, N S five hundred M L की आप बोतल परचेज़ कर लेना। पहले उसको आपने एन एस के अंदर थोड़ी सी आप चाहें तो savlon solution या डिटोल आप डाल सकते हैं। अगर नहीं भी डालेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डिटोल और सेवलॉन से वॉश करने पर काफ़ी अच्छा रहता है। ओके, तो आपने पेशेंट को साइड दिलवानी है ताकि जो बेड है वो गिल्ला ना हो। आपने इस बात का भी ध्यान रखना है कि बेड को गिल्ला होने नहीं देना। आप चाहें तो प्लास्टिक शीट को बिछा सकते हैं, हॉस्पिटल में हम लोग makintosh को बिछाते हैं। ओके, तो आप प्लास्टिक शीट को बिछा सकते हैं नीचे, पेशेंट को साइड दिला दें जिस साइड का भी हो। ऐसे आपने पेशेंट की कंडीशन को रखना है कि जो भी वॉश करने का मटेरियल है ना वो सारा का सारा प्लास्टिक शीट के ऊपर गिरना चाहिए। अब वो आप अपनी सिचुएशन के हिसाब से बिठा लेना, ठीक है। आपने एनएस के अंदर थोड़े सा सेवलॉन डालना है, 500 ml के अंदर आप ten to twenty M L Savlon solution डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने जो एन एस फाइव हंड्रेड की बोतल है ना उसके ऊपर एक सुराख कर देना किसी से भी, जो टेन सी सी की सिरिंज आती है उसके साथ एक निडल आती है, आप उससे भी होल कर सकते हैं, ठीक है। और मैं तो देखिए जब भी वॉश करता हूँ ना तो ट्वेंटी एम एल की सिरिंज लेता हूँ, उसके अंदर एन एस को लेता हूँ और उससे मैं प्रेशर दे के जख्म को वॉश करता हूँ, ठीक। एन एस के साथ पहले वॉश करना है और वॉश हमेशा surgical gloves को पहनकर करें, ठीक है। आपने पूरी स्टेरिलाइजेशन टेक्निक को फॉलो करना है। वॉश करने के बाद को वॉश करने के बाद जो स्टेरलाई गोज पीस होता है उससे आपने एक बार उसको साफ़ करना है, पोंछ दीजिए गोज पीस के साथ जो कि एक स्टेरलाई हो, ठीक है। फिर उसके बाद आपने एफ हील क्रीम को लगाना है। क्रीम को लगाने के बाद उसके ऊपर आप Neosporin powder को छिड़क दें और उसके ऊपर आप गोज पीस को लगा दें, ठीक है। सिक्रेशंस तो सेकंड स्टेज के जो बेड सोर है उस पर आती नहीं है, तो आपको कोई भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। गोज पीस को आप दो भी लगा सकते हैं, तो वहाँ पर गोज पीस को लगा दें और ऊपर आप टेप लगा सकते हैं, माइक्रोफोर लगा सकते हैं या फिर डायना प्लास्टर या एडेंसिव प्लास्टर आप लगा सकते हैं। ऐसे लगाना है कि वहाँ पर हवा भी पास होती रही, पूरी की पूरी आपने कवर नहीं करना है बेड सोर को, ओके।
और हाँ गाइज़, एक बात का और भी ध्यान रखें कि वो जो पार्ट है वो ड्राई होने दें, और जब तक वो सूखता नहीं है तो पेशेंट को उसी पोजीशन पर आपने लिटा कर रखना है। ठीक है गाइज़, तो ये तो थी सेकंड स्टेज के बेड सोर की बात। अब करते हैं थर्ड स्टेज के बेड सोर की बात। तो गाइज़ थर्ड स्टेज में क्या होता है कि पस पड़ती है, साथ ही जो बेड सोर है वो भी काफ़ी बड़ा हो जाता है। तो आपने क्या करना है, आपको चाहिए यहाँ पर हाइड्रोजन 100 एम एल की बोतल, 500 एम एल की NS की बोतल, Betadine solution, Savlon solution, F heal cream चाहिए आपको, Neosporin powder चाहिए, ठीक है, और साथ ही आपको मेट्रोजल क्रीम भी लेनी है और एक प्लेसेंट्रेक्स क्रीम आती है वो भी आपने लेनी है। ठीक है गाइस, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने कैसे ड्रेसिंग करनी है। तो गाइस देखिए, वही सेम प्रोसीजर है कि आपने बेड को गिल्ला नहीं करना, पेशेंट को ऐसे लेटाना है कि जो भी आप वॉश करेंगे वो सारा का सारा प्लास्टिक शीट पर जाएगा। ओके, उसके बाद आपने savlon solution को NS के अंदर डालना है और उसको अच्छे से वॉश करना है जख्म को। कैसे करेंगे आप, surgical gloves पहले पहने, ठीक है, और उसके बाद आपने सिरिंज में अगर आपने NS और savlon solution डाल दिया है तो आप डाल के उसको अच्छे से वॉश करें। वॉश करने के बाद आपने हाइड्रोजन को भी सिरिंज में डालना है और उससे वॉश करें। जब हाइड्रोजन डालेंगे ना तो वहाँ पर बबल्स उठेंगे, ठीक है, और बबल्स उठने के बाद आपने फिर से एक बार NS से अच्छे से वॉश करना है। वॉश करने के बाद गोज पीस से उसको सुखा लें। सुखाने के बाद एक टाइम तो आपने एफ हील क्रीम का यूज़ करना है। एफ हील क्रीम का यूज़ करने के बाद आपने वहाँ पर Neosporin powder को छिड़कना है और फिर गोज पीस लगाकर आप उसको बंद कर दें। थोड़ा इनको काफ़ी बड़ा रखना है ताकि जो भी सिक्रेशंस निकलें वो एब्जॉर्ब हो जाए। ऐसा ही आपने शाम के टाइम, मतलब कि एक टाइम तो आपने एफ हील क्रीम का यूज़ करना है और शाम के टाइम आपने सेम प्रोसीजर करना है। और वहाँ पर लगाने के लिए आपने मेट्रोजल और प्लेसेंट्रेक्स क्रीम को दोनों को मिक्स करना है अच्छे से और फिर आप इसको लगाएं सेम प्रोसीजर से, ठीक है। और अगर जो थर्ड स्टेज का बेड सोर है, अगर आपको अगले दिन या उससे अगले दिन आपको रिज़ल्ट अच्छा नहीं मिलता और पेशेंट को भी इरिटेशन होती है ना थोड़ी सी, तो आप paraffin gauze को यूज़ कर सकते हैं। अब कई लोगों को paraffin gauze का बिल्कुल नहीं पता, तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो गाइस जो paraffin gauze है ना, ये ऐसी सिल्वर डब्बी में आती है और आप कभी भी इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए कुछ ऐसा होता है paraffin gauze.
ठीक है, तो ऐसा होता है। आपको जितना भी बेड सोर है सीजर से आप काट लें और पहले तो आपने जो मेट्रोजल और प्लेसेंट्रेक्स क्रीम है उसको मिक्स करना है, उसको लगाएं अच्छे से। लगाने के बाद ये जो paraffin gauze है उसको उसके ऊपर लगा दें। उसके ऊपर लगाने के बाद आपने जो भी न्योस Neosporin powder है वो आप छिड़क सकते हैं और उसके बाद आप जो गोज पीस है उसको आप लगा दें। सेम चीज़ आपने एफिल क्रीम के साथ करनी है। और गाइस जो फोर्थ स्टेज का बेड सोर है ना, इसमें आपको देखिए जो फोर्थ स्टेज का बेड सोर है ना, ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है और हर वक्त पेशेंट ना जूझ रहा होता है दर्द से, बेचैनी से, और टीएलसी तो वैसे ही रेज होती है, बदबू भी आती है और हर टाइम पेशेंट जूझ रहा होता है। फोर्थ स्टेज का जो बेड सोर होता है इसमें आपने क्या करना है, सबसे पहले तो आपने अंधेरे में तीर नहीं चलाना, आपने एक सटीक ट्रीटमेंट देना है, मतलब कि एक सटीक क्रीम देनी है, ठीक है। उसके लिए आपको पस कल्चर की रिपोर्ट करवानी पड़ेगी। आप किसी भी लेबोरेटरी वाले को बोले कि हमें पस कल्चर की रिपोर्ट करानी है और वो वहाँ से पस का एक सैंपल ले जाएंगे और जो वो रिपोर्ट आएगी ना पस कल्चर की आएगी, उसमें जो भी एंटीबायोटिक होगा उस एंटीबायोटिक की क्रीम आपने बेड सोर के अंदर लगानी है, ठीक है। और उस रिपोर्ट से आने से पहले एक टाइम तो आपने एफिल क्रीम का यूज़ करना है और जो सेकंड टाइम है आपने मेट्रोजल और प्लेसेंटेक्स क्रीम को यूज़ नहीं करना, आपने HYDROHEAL ointment का यूज़ करना है। डॉक्टर रेड्डी की आती है और काफ़ी इफ़ेक्टिव है फोर्थ स्टेज के बेड सोर को ठीक करने के लिए। तो आपने दो चीज़ करनी है, आ, किसी भी टाइम आप HYDROHEAL से ड्रेसिंग करें और जो दूसरा टाइम है उसमें आपने एफिल क्रीम का यूज़ करना है, ठीक है। तो आप अल्टरनेट करेंगे जब तक आपकी जो रिपोर्ट है वो नहीं आती, और रिपोर्ट आने के बाद जो भी स्पेसिफिक उसमें एंटीबायोटिक होगा वो आपने यूज़ करना है दोनों टाइम की ड्रेसिंग में, ठीक है। यहाँ पर जो गाइज एफिल क्रीम है ना, वहाँ पर आप टी बैक्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फोर्थ स्टेज के जो बेड सोर है उसमें टी बैक्ट ऑइंटमेंट का इतना रिजल्ट देखने को नहीं मिलता, सेकंड स्टेज में मिलता है। लेकिन सेकंड स्टेज में एफिल क्रीम काफ़ी यूज़फुल होती है, लेकिन थोड़ी महंगी भी होती है। आप चाहें तो टी बैक्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आ, जो फोर्थ स्टेज है ना, यहाँ पर आप पस कल्चर की रिपोर्ट करा लेंगे तो गाइज़ काफ़ी अच्छा रहेगा और पैसों की बचत भी होगी। जितना आप ट्रीटमेंट में पैसे लगा देंगे ना, आप एक बार टेस्ट करा लें, आपको पता लग जाएगा कि आपने कौन सा क्रीम का यूज़ करना है। और अगर आपको फिर भी परेशानी आती है ना एंटीबायोटिक को जानने में, तो आप हमें passichamp at the rate Gmail dot com पर उस रिपोर्ट का स्क्रीनशॉट आप खींच लें, ईमेल कर दें और मैं आपको बता दूंगा कि आपने किस क्रीम का यूज़ करना है ड्रेसिंग के टाइम, दोनों टाइम। ओके गाइज, साथ ही गाइस बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब भी आप ड्रेसिंग करेंगे ना सेकंड स्टेज, थर्ड स्टेज और फोर्थ स्टेज की, तो ऐसा आपने ड्रेसिंग करना है कि वहाँ पर जो ब्लड है उसकी प्रॉपर सप्लाई होनी चाहिए। मतलब कि क्या होता है कि कई बारी वहाँ पर पस ज़्यादा होती है और हम अच्छे से सफाई नहीं करते, तो ऐसा नहीं है। आपने पस अगर वहाँ पर मवाद पड़ा हुआ है, पस ज़्यादा पड़ी है, तो आपने अच्छे से उसको साफ़ करना है। वैसे तो हाइड्रोजन से वो क्लियर हो जाएगा, लेकिन फिर भी आपने अच्छे से साफ़ करना है। पेशेंट को देखिए तकलीफ़ तो होगी, लेकिन वो उसकी हेल्थ के लिए है। अगर आप उससे अच्छे से साफ़ नहीं करेंगे ना तो पेशेंट का जो बेड सोर है वो हील नहीं होगा। साथ ही कई बारी क्या होता है कि अगर कई लोग पेश कई लोग बेड सोर पर ध्यान नहीं देते तो जो वो स्पेसिफिक पार्ट है वो ब्लैक हो जाता है। पहले तो वाइट कलर का, क्रीमी कलर का होगा, फिर नीला पड़ेगा और उसके बाद वो ब्लैक हो जाएगा। नीला और ब्लैक होना मतलब कि टिश्यूज़ मर चुके हैं, डैमेज हो चुके हैं, वहाँ पर ब्लड सप्लाई नहीं है। आप खुद ही बताएं, वो चीज़ ही हील होती है जहाँ पर ब्लड सप्लाई होती है। जहाँ पर ब्लड सप्लाई ही नहीं है वो चीज़ कैसे हील होगी? ओके, तो उस पार्ट को आपको निकलवाना पड़ेगा। आप चाहें तो सर्जिकल ब्लेड से उस पार्ट को काट सकते हैं अगर आप एक मेडिकल प्रोफेशनल हैं, ठीक है। और अगर आपको बिल्कुल नॉलेज नहीं है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। मैं आपको बिल्कुल भी नहीं चाहूँगा कि आप ये प्रोसीजर घर पर करें, ऐसे ही में आपको हॉस्पिटल पर पेशेंट को लेके जाना पड़ेगा। लेकिन आप ऐसी नौबत ही ना आने दें। अगर आप पेशेंट की अच्छे से केयर करेंगे ना तो वो चीज़ नीली भी नहीं होगी और ब्लैक भी नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर नीली और ब्लैक हो रही है तो एक बार डॉक्टर को दिखा लें और वो एरिया तो आपको देखिए निकलवाना ही पड़ेगा। ओके गाइस, तो ऐसी आपने ड्रेसिंग करनी है। अब मैं आपको बहुत ही इफेक्टिव टैबलेट्स बताने वाला हूँ जो कि आप कोई सा भी ट्रीटमेंट ले रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इन टैबलेट्स को अगर आप इन टैबलेट्स को लेते हैं तो जो हीलिंग प्रोसेस है ना वो बहुत ही तेज़ हो जाती है। तो जो पहले नंबर की टैबलेट है वो है काइमोरोल बी आर और बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है पस फॉर्मेशन में। जिन लोगों को बेड सोर में पस काफ़ी ज़्यादा बनती है ना तो ये पस बनने की प्रोसेस है उसको काफ़ी डिले कर देती है, ठीक है। और गाइस जो दूसरी टैबलेट है वो है कॉम्फ्लामिन रिटार्ड 500 एम जी की टैबलेट, ठीक है। और जो साइट्री बी आर है इसको आपने दिन में तीन बार देना है और जो कॉम्फ्लामिन रिटार्ड है इसको आप दिन में तीन बार या दो बार दे सकते हैं। कॉम्फ्लामिन रिटार्ड से जो पेरिफेरल ब्लड सर्कुलेशन है ना वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होता है, मतलब कि जो बेड सोर में ब्लड सप्लाई नहीं है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे बेड सोर काफ़ी जल्दी हील होता है। और साइट्री बी आर पस को बनने नहीं देती, जिससे बेड सोर काफ़ी जल्दी हील होता है। और साथ ही आप कोई सा भी एंटीबायोटिक ले रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, एंटीबायोटिक वही लेना है पस कल्चर में जो कोई भी उन्होंने एंटीबायोटिक आपको बताया है। और अगर आपको बिल्कुल समझ नहीं आ रहा ना तो एक बार वो रिपोर्ट की स्क्रीनशॉट मुझे passichamp at the rate Gmail dot com पर सेंड ज़रूर कर देना, ओके। और साथ ही गाइज़ एयर बेड का ज़रूर ध्यान रखना, क्योंकि एयर बेड क्या होता है, कई बारी हम लोग कैपेबल नहीं होते हैं पेशेंट को हर दो घंटे में पोजीशनिंग चेंज कराने पर। शुरू शुरू में केयर करते हैं और फिर बीच में हम इग्नोर कर देते हैं। ऐसे में अगर आप बेड एयर बेड का यूज़ कर रहे हैं ना तो, तो काफ़ी बचाव रहता है बेड सोर से। तो गाइज़ आई होप आज मैंने आपको सारी जानकारी दे दी हो, लेकिन फिर भी अगर आपको किसी भी बात को लेकर किसी भी तरह का कोई भी डाउट होना तो एक बार प्लीज़ हमें कमेंट ज़रूर कर लेना। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी। तो गाइज़ ऐसी ही यूज़फुल वीडियोज़ और टॉपिक्स के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही गाइज़ इस वीडियो को उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर करना जिन्हें इस वीडियो की ज़रूरत हो और जो बेड सोर से जूझ रहे हों। तो गाइज़ मुझे आपका कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे फिट।